हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज जो वीडियो लेकर के आई हूँ, इस वीडियो में जो अचानक प्राकृतिक चीज़ें होती हैं उससे रिलेटेड बात करेंगे, यानी कि बेमौसम बारिश के बारे में। और विंटर सीज़न चल रहा है और इस सीज़न में उन प्लांट्स के ऊपर बारिश के पानी का क्या असर होता है वो सब मैं आज आपको अपने गार्डन में दिखाऊँगी, क्योंकि आज हमारे यहाँ रात को, रात से ही बारिशें हो रही हैं और अभी तक भी कंटिन्यू है, थोड़ा थोड़ा पानी आ ही रहा है। और ये आज की ही रिकॉर्डिंग है जो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, जो गुलाब होते हैं उनको तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, बस आपने अगर गुलाब की मिट्टी अच्छी बनाई है, पानी बहकर निकल जाए तो वही गुलाब के लिए बेस्ट होता है। उसके बाद फर्टिलाइज़र वगैरह बारिश जब होती रहती है तब आपको नहीं देना है। तो आज हम फर्टिलाइज़र की तो बात नहीं कर रहे हैं, सिर्फ उन प्लांट्स के बारे में बताऊँगी जो बारिश के पानी से ख़राब हो सकते हैं। तो अगर आपके यहाँ अभी बारिशें नहीं हुई हैं विंटर सीजन में और अगर होने वाली हैं तो आप उनको थोड़े शेडी एरिया में रख सकते हैं और उन प्लांट्स को बचा सकते हैं। वैसे ज़्यादा एक आध बार अगर बारिश हो जाती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आज भी पानी आया है, कल भी आया है, बारिश हुई है तो उससे प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप उनको बचा के रखिए। तो गुलाबों को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। यहाँ पर आप डहलिया देख रहे हैं तो डहलिया के जो फ्लावर्स खिले हुए होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं। और डहलिया का जो बल्ब होता है, अगर आपने बल्ब से ग्रो किया है, डहलिया आपका बल्ब से बना हुआ है, बल्ब से प्लांट निकला हुआ है, तो भी उसको भी शेडी एरिया में ले लीजिए। उसमें भी बारिश का पानी नहीं लगना चाहिए, वरना वो भी ख़राब हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ये भी फ्लावर्स स्पेंड हो रहा है वैसे तो, लेकिन इसी तरीके से ख़राब होता है। और देखिए बारिशों के बाद गुलदाउदी की कितनी बुरी हालत हुई है। तो गुलदाउदी के प्लांट्स भी और ख़राब होते हैं बारिश के पानी से, लेकिन अगर मिट्टी सही से बनी हो, पानी बहकर निकल जाए तो प्लांट ख़राब नहीं होगा, एक या दो पानी से तो नहीं होगा। लेकिन अगर लगातार बारिशें होती है तो आप इसे शेडी एरिया में रख दीजिए। लेकिन हाँ, अगर फ्लावरिंग पर है आपका प्लांट, जैसे कि मेरा प्लांट है, तो वो इस तरीके से झुक जाएँगे और झुकने के बाद वो अपने फूलों की जो ब्लूमिंग है, जो कलर है, जो आभा है फूलों की, वो सब ख़त्म कर देते हैं, फूल ख़राब से हो जाते हैं। गजानिया भी बारिश के पानी से ख़राब हो जाता है तो आप उसे भी सेव करके रख सकते हैं शेडी एरिया में। और यहाँ पर जो डायंथस है वो बहुत जल्दी ख़राब होता है बारिश के पानी से, तो आपको उस पर भी ध्यान रखना है। पिटूनिया के फूल भी बहुत जल्दी ख़राब होते हैं बारिश के पानी से, और पिटूनिया प्लांट भी बहुत जल्दी ख़राब होता है, क्योंकि वो तो मिट्टी से ही टच रहता है, तो बार बार जब मिट्टी गीली रहेगी तो प्लांट ख़राब होना स्वाभाविक है। और जो विंका है वो भी बारिश के पानी में ख़राब हो रहा है, क्योंकि रात को बारिश हुई तो मैं ऊपर नहीं आ पाई, छत पर, टेरेस पर नहीं आ पाई कि किस तरीके से मैं प्लांट को सेव करूँ। यहाँ पर अगर आपके पास स्ट्रॉबेरी है तो शायद वो भी बारिश के पानी से ख़राब हो सकता है, अगर ज़्यादा बारिश में रखा हुआ है तो, तो आपको उसको उससे भी बचा करके रखना है। कलांचों में भी ज़्यादा पानी नहीं लगना चाहिए, क्योंकि ये सक्यूलेंट वेराइटी का फ्लावरिंग प्लांट है, तो बहुत जल्दी ख़राब होने का, इसकी जो स्टेम्स होती है वो गलने लग जाती है, वो ख़राब हो जाता है। तो इसको भी अगर आप रोज़ बारिश हो रही है तो बचा लीजिएगा, शेडी एरिया में रख दीजिएगा। और यहाँ पर जो पालक है, अगर आपने अपने किचन गार्डन में पालक ग्रो किया है, मैंने भी ग्रो किया है, और देखिए इनमें सीड्स भी बनने लगे हैं, तो अगर आपने ये ग्रो किया है तो इसको भी बारिश के पानी से अगर नहीं बचा सकते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर बचा सकते हैं तो बचा लीजिए। रेक्स बिगोनिया को भी आप बारिश के पानी से बचा सकते हैं। यहाँ पर इसको भी थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, ये भी सक्यूलेंट वेराइटी का प्लांट है और इंडोर प्लांट है। वैसे तो ये गजानिया और गजानिया की तरह ही जरबेरा जो है वो भी बारिश की अगर ज़्यादा बूंदें इसमें लगेगी, ज़्यादा पानी लगेगा तो फूल ख़राब हो जाते हैं। और अभी विंटर गार्डन चल रहा है तो विंटर के सीज़न में तो सारे प्लांट्स फ्लावरिंग पर होते हैं, तो हमारे सारे फ्लावर्स ख़राब हो जाते हैं। जैसे कि मेरे प्लांट के फ्लावर्स ख़राब हो रहे हैं, बेबी सनरोज़ ख़राब हो सकता है, क्योंकि बेबी सनरोज़ तो वैसे ही डॉर्मेंसी में है और ऊपर से जैसे उसके लिए ये हो जाएगा कि नहले पे दहला, एक तो ठंड है, ऊपर से फिर बारिश, तो और ज़्यादा ठंडा रहेगा। तो इस प्लांट को, ये भी सक्यूलेंट वेराइटी का प्लांट है तो इसे भी बारिश का पानी पसंद नहीं है। जेड प्लांट को भी ज़्यादा बारिश का पानी पसंद नहीं है, आप इसे भी बचा के रखिएगा। जितने भी सक्यूलेंट वेराइटी के प्लांट है ना, आप उनको सेव कर लीजिए। सेव का मतलब किसी भी तरीके से बारिश के पानी से उनको बचा लीजिए, जैसे भी आप बचा सकते हैं। यहाँ पर टेंगल्ड हार्ट है, इसको भी आप बारिश के पानी से बचा लीजिए, क्योंकि ये तो वैसे ही देखिए पूरा येलो हो चुका है ठंड की वजह से, और जो भी ठंडी हवाएं होती, जबकि मैंने शेड में हैंग किया हुआ है, उसके बाद भी इस पर कोहरे का असर हुआ है, बट फिर भी ये अभी जिंदा है, मरा नहीं है। यहाँ पर वॉन्डरिंग जू को भी आप बचा के रख सकते हैं। टर्टल वाइन अगर आपकी अच्छे से ग्रो हो रही है तो आप उसको भी शेडी एरिया में ले लीजिए, वो भी बच जाएगी। वॉन्डरिंग जू को भी बचा लीजिए शेडी एरिया में रख के, और जब भी धूप निकले इसे थोड़ी थोड़ी धूप लगाते रहिए। जो दूसरे प्लांट्स है ना, ये प्लांट्स तो बहुत अच्छे से खिलखिला रहे हैं। इंडोर प्लांट्स, ये जो फ्लावरिंग प्लांट है गुड़हल वगैरह, इनको तो बहुत अच्छा लग रहा है बारिश का पानी। I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर नहीं हुए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, फ्लावर्स एंड किचन गार्डन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।